पार्टनेशिप क्या होती है, पार्टनेशिप के फीचर्स क्या होते हैं, और साथ में पार्टनेशिप डीड क्या होते हैं, यहीं सब डिसकस करा था, तो हेलो दोस्तो, वेलकम बैक तो संजे क्लासेज, आज हम फंडामेंटल और पार्टनेशिप के आगे के टॉपिक्स डिस तो business के लिए वो क्या होती है? लाविटी, समझाया है नहीं है? इस बात को आप सभी बच्चे ध्यान रखना है, जब कभी भी आप accounting कर रहे हैं, तो आपको हमेशा किसके point of view से सोचना होता है? Firm के point of view से, ना कि किसके point of view से सोचना है? Partner के point of view से सोचना है, इस पर जो interest पे करता है, उसको हम क्या बोलते हैं? Interest on loan. और एक बात सभी बच्चे ध्यान रखना है, interest on loan is a charge against profit. बढ़ी, charge against profit, जो देना ही, देना है. जाए profit हो? यह खास बात होती है. Interest on loan, P&L account में आता है, ना कि कौन से account में आता है, profit and loss, तो अगर कभी भी किसी भी कोशन में, partner से हमने loan ले रखा है, तो हमें उस पर interest देना ही देना पड़ेगा. अगर deed है, तो deed में जो rate of interest given है, उस case आप से देना पड़ेगा, और अगर partnership deed, नहीं है, तो as per Indian partnership act 1932, उस case आप से interest on loan देना पड़ेगा, और वो क्या कहता है, किस rate से देना पड़ेगा, 6% पर देना पड़ेगा, तो बच्चों यह चीज़ समयने लिखवा रके है, sometimes है firms need, sometimes है firm को अवशक्ता पड़ जाती है, किस चीज़ की अवशक्ता है, some extra funds which it raise, takes from partner in the form of loan, interest on such loan is provided, interest भी दिया जाता है, इस तरीके के loan पर, as per the rate of the agreement, जो rate है agreement, थोड़े इदर ओके बच्चों, as per the rate of the agreement, end at the rate 6% पर एनम, end at the rate 6% पर इदर आजा, आप भी छो जो, भी छो जो जो, ठीक है बच्चों, end interest किस rate से दिया जाएगा, 6% पर एनम से, ठीक है मेरे दोस्तों, अब अब तोड़े नहीं, अब तोड़े नहीं, रखे हैं मरत तुमारी तो फोटो आरी है, मेरी थोड़े आरी है, चलो जी सर, तो बच्चों ध्यान रखना, agreement worth the interest between the part, बात है नहीं है, अगर partners के बीच में डीर है, तो interest किस रेट से दिया जाएगा, जो agreement मेंशन है, और अब पार्टनर्स के बीच में कोई डीर, नहीं है, तो भी interest दिया जाएगा, और किस रेट से दिया जाएगा, 6% पर, ठीक है, calculation of interest नहीं, अरे कोई camera बाइम नहीं चल ला, या, कुछ पता ही नहीं है, जन्दिगा, चलो, अब यार, यह ना मुझे थोड़ा fast series बनाने, तो पिलिज डिस्क्रबेंस मनफे, चलो, interest is calculated for the period, for which loan is used, यानि common sense वाली बात है, अगर मैंने loan 6 मेने के लिए यूज़ करा है, तो interest के लिए दिन का दूँगा, 6 मेने, 3 मेने यूज़ करा है, 3 मेने का, interest on loan is a charge against profit, सारी बाते आपको समझा रखिये, जो देना ही देना है, that is, it is to be provided, even in case of low, चाहे firm को profit हो, चाहे low, सुलो द्यान से दर दो बाते से नहीं, मिलेगे आपको इस chapter में, एक charge against profit, एक appropriation of profit, चाहर जो को देना ही देना होता है, तो बीज़ए है, जितने भी charge against profit है, वो कौन सा account raises होते है, profit है, लोग से, जितने भी appropriation of profit है, वो का packet रखियो होते है, चार्ज अगेंस प्रॉफिट के एक्सांपल जो 11th क्लास के आइटम्स थे, PNL मा देचा है, रैंक्ट है, विल्डिंग का रैंक्ट देना है, प्रोईस की सेलरी देनी है, इलेक्रिसिटी, अड्वुटीजमेंट, इस सब चार्ज अगेंस प्रॉफिट है, वाट इस इंट्रेस्ट अंगेंस अगेंस अगया देगेंगे, और साथ में लोन क्या होगा, बढ़ जाएगा, अभी अमने पे नहीं खार रहा है, इसके बाए जबाए जब आप पेमेंट करोगे, एंट्री पेमेंट ऑफ इंट्रस तो पार्टनर्स लोन देविट तो बैंकर रहा हो आप चाहो तो सीधा भी entry बना सकते हैं, interest on loan debit to balance, and at the end of the year, interest on loan will be transferred to profit and loss of loan, entry for transfer of interest on loan to P&L, तो interest on loan के balance क्या होंगे, बताओ, debit balance है, इसको close करना है, तो क्या करेंगे, प्लेट करेंगे, बजो भचो, interest on loan क्या हो जाए, debit क्या हो जाएगा, profit and loss of loan, तो मेरे दोस्तो इस तरीके से यह वाला पॉंसर्ट हमारा इंट्रस्वान लोन का खतम हो जाता है इसके अलावा अगर हम बात करते हैं लोन टूआ पार्टनर, लोन फ्रॉम पार्टनर, देखो दो बाते हैं हो सकता है हमने पार्टनर को लोन दिया हो अगर आगर पार्टनर को लोन दे रहा है मेरे दोस्तो तो वो क्या बनेगी? इंटरस्ट तभी आएगा या इंटरस्ट बुजनस की कमाई तबी बनेगी जब साफ साफ डीड में मैंशेन है और अगर डीड में मैंशेन नहीं है पहां प्राइब करेंगे पार्टिड है तो जो कर पार्टिड कहेंगी मानना पड़ेगा पार्टिड नहीं है सिक्स परसेंट प्रेंट पर इस इंटरस्ट को ट्रांसफर कर दिया पेंडल में तो इंट्रस्स कि वैलेंस किया थे डाटट लॉस कर दिया क्रेडिट ओर को फिडञे लोस्ट ठीक फिलो को आपने इक पांटनर उकर आ भार तोcrire आपने गलाइँ हो अपने को आप रिए थे लोग तो मेरे दोस्तों एसट है लॉम्टंटे पांटनर इसएं एसर और उस है तो हमें क्या होगा आऊ इंटरस्ट मिलेगा जैसे लोन आप हम कोन से activity हो? Financing है अब आप connection कर सकते हो तो जो पार्टनेशिफ बीड है तो पार्टनेशिफ बीड में जो भी rate मैंशन उसे rate हम interest लेंगे और अगर partnership बीड नहीं है तो पिर जहां लगना को interest नहीं में लिएगा समझ आगी बिटा या नहीं आगी? तो sir example है loan given to ram partner को loan दिया हमने तो loan to ram debit to bank तो bank क्यों करा बेटा पैसा गया समझा रही है आपकी बात यह नहीं है हमारे पास से क्या हो गया पैसा चला गया पैसा जाएगा तो bank क्या होगा credit होगा और loan दिया है तो यह क्या बन गए हमारे एक तरीके से ऐसे अरे बोलो भई due date पर हम क्या entry बनाएंगे due date पर हम कहेंगे loan हमें interest मिलेगा तो interest हमारी क्या बनेगी कमाई interest हमारी क्या बनेगी कमाई और loan to ram debit ठीक है if paid immediately to ram अगर हमने interest hand to end जो है if paid immediately यह मलब two थोड़े आगा पर राम ने हमें वो पे कर दिया immediately तो कई बार बच्चा बहुत सारी गलतियां भी करता है if paid immediately by ram राम ने पैसे देए interest के तो bank account debit to loan to ram ठीक है year end पर क्या होगा transfer to pay end अब्यस्थी बात है interest हमारी कमाई है तो interest on loan के balance के आते credit और इसको हमने can't close कर दिया profit and low support तो यह एक illustration number three है common sense वाली illustration है इसको मैं भी question तो नहीं पड़ पाऊंगा आप देख ले ना book से और मेरे दोस्तों हमने यहां पर टीएस ग्रेवाल book यूज करी है 2022 edition तो आप सभी बच्चे इस इन वीडियो को साथ में रख सकते हो अपनी किताब साथ में रख सकते हो और साथ में notes बस सुनते रहो देखते रहो आपको मजा आ जाएगा कोई tension नहीं है आप यह सब करने के बाद खाली scanner भी कर लोगे तो भी आपका एक्जाम अच्छी से चला जाएगा लेकिन आपको बच्चों खुद अपने हाथ से भी questions ट्राइ करने पड़ेंगे ठीक है मेरे दोस्तों चलो जी सर तो एक अप्रेल 21 अक्टूबर 21 31 मार्च 22 हुआ क्या है अमित का लोन है एक अक्टूबर 21 चमन ने भी लोन दिया है इतने का और रेट क्या है 9% पर है ठीक है मेरे दोस्तों 31 मार्च को इंटरस्ट इस नोट याट पेड इंटरस्ट अभी पे नहीं गा रहे है तो सर जी एक बाद बताओ एक अक्टूबर से 30 मार्च तक कितने मेरे बन जाएंगे तो बताइए एक लाग पे नाइन परसेंट इंटू सिक्स वाइट वैल बोलो बेटे यह किसका अमित के और यह चमन का बोलो हाया ना तो चमन ने लोन कितने लाग का नाइन इंटरस्ट इस नाम देते कि बच्चों कि चहरे पर थोड़ी वह स्माइल आ जाए कि हां यार बच्चे चमन सुनके थोड़ा सा क्या हो जाए खुश हो जाए समझ मां आ गई बातिया नहीं आगई चलो बालगी कॉमेंट सेंस वाला कोश्य है ना बोलो लेकिन ध्यान रगना इंट्रस्टों लोन इजा क्या है बोल इंट्रस्टों लोन इजा डाइश चार्ज अ कर देना ही चायप्रावडो समझ माई बाते ने हम जी चलो जी सर जन्णल एंट्रीस अब जन्नल एंट्रीस पी थोड़ा समय लेते हैं आहां कि यह इस पर कर दो तो समयंदे पर जानके तो यहां ने सु तो बहुत अच्छा बच्छा है तो यहां पर सबसे अच्छा अच्छा तो इमान सुझे यहां का जा और थोड़ा नोन विस्ट कम खाये कर समझ मागी बात करना तेरी गुद्धी ठप हो जाएगी तर सुनले अरे मैं बता रहा हूं तरे को सुनले मेरी बात बाते नहीं बैंक अकाउंट डैबिट तू हमें सकल से पता चल जाता भाई बैंक अकाउंट डैबिट तू अमिट्स लोन और तू चमन लोन पहले लोन आगया बोलो हाई है ना बटा देखो एंट्री का लोजिक पैसा आया ने पहले तूले मेंशची रखने से करने कोलोब ती इसको इंट्रेस्टच कवरा करने से क्या हो रहा है बता करनेसे क्या रहा है बठसहे चल था माई ऐसे तो डैर्मेंट में विधा पाटने का लोन अकाउंट बनता था तो भाई, भाई सीज कैपिटल करके डाल दिया, फिर भाई इंटरस करके डाल दिया, वही तो है, येस, आपर जैनल बना रहे हैं बस, और अट दी अंड अप दी येर, हमने इंटरस को क्या करा, ट्रांसफर, तो इंटरस के बैलेंस क्या देख बैलेंस क्या थे डैबिट, कुण से बैलेंस थे डैबिट, और आज क्या कर दिया, क्लोज कर दिया, तो इंटरस्ट अनलो न्लोन, समझ आया, और कौन सा अकाउंट डैबिट हो गया, प्रफिट है, समझ गया बच्छो, तो आप तीन नंबर कोशिन ऐसा एक्सपेक क तो यह देखो लोन अकाउंट भी बना कर दिखा रखा है तो मेरे दोस्तों जब हमने लोन लिया एक अक्टूबर को लोन लेंगे लाइबिटी बढ़ गए 11th क्लास बोलो बच्चो 11th क्लास में लोन है तो लाइबिटी क्या होगी बढ़ जाएगी लाइबिटी के बैलेंस क्य लोन लिया है डेल लाग का पर दुबार रख्या आगया इंट्रस्ट और बैलेंस सिंपल बच्चो वाले चीज़ है ना मेरे दोस्तों बोलो जी सर जी मज़ा आगे सर मज़ा आगे इलस्ट्रिशन नमबर 4 भी करा रखिये बच्चो आपको कुछ नहीं करना किताब साथ में रखनी है और यह वाले नोट्स आप में रखने आप भी बटाई नोट्स ले लोगों तो सही रहेगा बाकि तो आपकी मर्जी है कि नहीं अपने स्टार्टिंग से मारबस क्लास नहीं लिए इसलिए और मोबाइल पर भरुशा करना बेकार है मोबाईल तो बेकारी चीज़ ह तो इसमें आप पढ़ते रहों न पढ़ाई इन्पुट हमारे पास रहने चाहिए नहीं है तो हम क्या से फिर बताओ प्यारी करें तो यह कोशन है अब देखो अगर हम ने तरीके से चीजे बना रखिए तो बिना कोशन के भी हम समझ सकते हैं कोशन कुछ ऐसे अब यहां पर यह नहीं पता चल रहा है यह एक अक्टूबर दिनों ने लिखा है तो शायद एक अक्टूबर को यह बढ़ागे पढ़के देखते हैं हैं और यहांपर केस commitment से हुआंअ बार्ट की सब्ताइब तो फिल्किस अस smyou यह यहां पर केस क्या है कशन नंबर बन में प्रॉफेट इतना है किस नंबर टू में spill में इतना है की डिस की मोशन क्या है लोस नेगिटिव का मतलब क्या होगे मेरे दोस्तों लोस नेगिटिव का क्या मतलब है लोस कोई दिक्कत नहीं है इंट्रस्टन नों इस पर निकाल लिया चार लाग पर 6% निकाला और 6 महिने का तो बिल्कुल सही बात है क्योंकि एक अक्टूबर से होगा मैं सांदाज़ 18,000 तीनों केस में माइनस हुआ और देख रहे हो हमने प्रॉफिट को देखा कितना है इतना नहीं क्यों क्यों नहीं कि प्रॉफिट को यहां पर इसमें क्यों बड़ी बात ने 25 का प्रॉफिट 18 निश्ञर चला गया तो डिवीजिवल प्रॉफिट कितने का बच गया 7,000, अरे बोल भाई 15 गा profit, 18 का Loss हो गया, कितने का Loss बच गया 33,000, क्योंकि profit क्या था कम था, आप देखो यहां पर पहले से Loss था, पहले से क्या था Loss, और अल्टा और Loss हो क्यों गया, बात आई समझें अब तो क्या होगा, Loss बढ़ जा था पहले लोस 25 एर का था बोलो बच्चो पहले 25 एर रुपे का था मेरे दोस्तो लोस था और अब 18 का लोस और हो गया तो टोटल लोस कितने का हो गया 40 बस यही निकालना था आगई बाद समझ और यह आपन निकाल कर भी दिखा रहा कितने बढ़िया तरीके से हम लोगों ने के सबसे को चल जी सब्सट्र समझा जाएता हूं कि इस लेक्टर को कि ही पर लौश करेंगे तो चार्ज अगेंश प्रॉफेट जो देना ही देना है एब्प्रोपिशन प्रॉफेट अगर फ्रॉफेट है तो देंगे यहांगे बहना नहीं इस बड़रब एन प्राइरटी इस टीटेट फर्स फिफॉर एक्रोफिर्फिर्टेशन जाता है और एक्जाम्पल पकूर्टन को रेंट देना है एंप्लोई की सेलरी है यह सब पोल आइटम ओ प्हीयन है और यहां पर एक्जाम्पल क्या है पार्टनर की सेलरी इंट्रेस्ट वांथ कैपिडल जेनरल लिजर्ड कमीशन पार्टनर की कमीशन समझ आया मेरे दोस्तों तो चलो जी तो यह इस वीडियो को ध्यान डगना अच्छे से कॉंसेट अगली क्लास में अमलब अगले डिविजन लेक्षर में मैं आपको कराऊंगा पी एंडल एक्रोप्रेशन अकाउंट तरीके से